ओम स्री गनेशा नमदोस्तू एश्ट्रू समधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं। दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा, इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनिश और वियापार कैसा रहेगा, और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे, और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाए भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें, दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सस्क्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी द करते हैं कि आपके लिए आज पॉजेटिव रहने वाला हैं, दोस्तो आपके लिए आज काम्याबी प्राप्त होनी की संभवना अच्छी बन रही है, संतान पक्षशे, संतुष्टी आज आपको प्राप्त हो सकती है, समय के नुशार, संतान का शयोग भी आज आज आपको प्राप्त हो सकता है, संतान के कुरिया कलापो तथा घर परिवार की आवश्यक्ताओं पर आज आप खरे उतरने का प्रियास करें, दोस्तो आपके संचार कोशल और संबंदों में विस्तार होगा, और आप प्रकर्ती और जीवन से आज बहुत कुछ सीखेंगे, दोस्तो आ आज आपके कुछ नए दोस्त भी बनेंगे, आप भविश्य हितू अनेको योजनाएं आज बनाएंगे, जिसमें आपको सफलता प्राप्त होगी, और लंबे समय से अटकी हुई, आपकी अनेको एक्छाओं की आज पूर्ती होगी, जै दोस्तो साथिसाथ आज आपके में भी वरद्धी होगी, मल्टी लैसनल कंपनियों में कार्रे करने वाले लोगों के लिए आज का समय बहुती अच्छा रहेगा, आपकी अनेक महत्व कांच्छाओं के आज पूर्ण होने की संभावना हैं, जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा, दोस्तो पढ़ाई ल भरोसा जादा करें, दोस्तो राजनीतिक लाब प्राप्ति के भी दरश्टी से इस्थितियां आज काफी आपके लिए अनुकूल हैं, साथ ही साथ संतान के प्रती आपका वहवार काफी अच्छा रहेगा, और संतान की प्रगर्ती से आप काफी संतुष्ट होंगे, विध् और लोगों से अपने विचार बाटने में भी आप दिल्चस्पी रखेंगे, आप दूसरों की जवर्तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंगे, परीजनों से मदद पाने की आपकी इक्छा आपको सहयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी, दोस् काफी अच्छी संभावनाएं उत्पन हो सकती हैं, जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा, दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगर्टिव हो सकता हैं, दोस्तों किसी भी प्रकार के वित्य निवेश के लिए आज बहुती सोच समझ कर आगे बढ़ें, यदि इस छेत्र के जानकार या विसे सग्यों से सुजाव और सला लेकर ही कोई कारे करेंगे, तो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा, दोस्तों आज का दिन आपके लिए किसी अंजान तनाव पूर्ण इस्थिती उत्पन कर सकता हैं, थोड़ा साफधान रहें, दोस्तो साथि साथ आपको अपने करे छित्र में थोड़ा ध्यान देनी के आवश्य सकता है, क्योंकि आपके विरुद आज कोई सडियंत्र हो सकता है, अतवा कोई आपके विरुद कोई चाल चल सकता है, जिसके कारण आपको मान हनी उठानी पड़ सकती है, अपना कारे आप पूरी इमनदारी से करें किसी को भी ऐसा मौका ना दें जिससे आपको कोई परिशानी उठानी पड़ें जैंदोस्तो ओफिस अत्वा कारयाले में अपने सेह कर्मियों पर भरोसा ना करें तो कि यदि आप ऐसा करते हैं तो वहें आपके भरोसे का नाजाय ये फायदा भी उठा सकते हैं और आपको चोरी चुपे नुकसान पहुचाने का भी प्रियास कर सकते हैं जिसके कारण ऑफिस में आपकी छवी को नुकसान उठाना पड़ सकता है सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो आपका जीवन साथी आपको आपके प्रतेक कारे में समर्थ हंदेगा और समय आने पर आपकी साहिता भी अवश्य करेगा इसके प्रिणाम से रूप आपका वहवाईक जीवन काफी अच्छा रहेगा जीवन साथी के साथ मदूर संबंद होने की भी संभावना बढ़ सकती है तथा आवश्यक्त अनुसार हर जीवन साथी का भी शैयुग आपको प्राप्त होगा इसलिए जीवन साथी के साथ मदूर संबंद बनाए रखना आपके लिए बहतर हो सकता है दोस्तों साथी साथ आपको यह बात का विध्यान रखना चाहिए कि प्यार और रिष्टे अपने पन इसने और प् प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है जा दोस्तों इस दिन का आपको अवश्चे ही लाब उठाना चाहिए दोस्तों बात कर लेते हैं आपको वैवसाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों आज का दिन आप के लिए बहुती सुव फल्दाई और आर्थिक इस्तिति काफी मजबूत रहेगी आज आपके लिए आस्मिक धनलाब के भी अनिको योग बन रहे हैं जिस से आपका मन बहुती प्रसन रहेगा जी हां दोस्तों आपको अपने कारों से आज अच्छा लाब भी होगा और आपके केरियर में आपकी इस्तिति काफी मजबूत होगी यदि आप किसी मित्र के साथ कोई वेपार कर रहे हैं तो इस दोरान आपको अधिक लाब मिल सकता है नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला है विध्यार्कियों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो घर में के गिरहों की यूती आपके स्वास्थ को प्रभावित कर सकती हैं इसलिए एक नियमित और अच्छी दिन्चरिया का आप पालन करें इसके लिए आप अपने खान पान पन ध्यान दें और सा जाना योग करें वैयाम करें सुस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तो आज आप इस शनान आदिश निरवत्र होने के माद एक नारियल लें या दोस्तो अब इस एक नारियल को आप भगवान भोले नात का इसमनर करते हुए ब समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो विए आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ति होंगी और आपके समस्त मनुकामने भगवान भुलेनात अवश्य ही पून करेंगे दोस्तो भगवान भुलेनात का सिर्वाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्पोक्स में जै भुलेनात तवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद